Hello friends, welcome back to our channel. तो कैसे हैं आप लोग? आज की नई वीडियो में हम बनाने वाले हैं एकदम ताज़ा ताज़ा methi ka paratha, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक क्विक breakfast recipe हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने एकदम फ्रेश मेथी ली हुई है, जो विंटर के टाइम में एकदम बढ़िया आती है। मेथी को अच्छी तरीके से वॉश करने के बाद हमने इसे कट कर लिया है। अब हम इसको थाली में निकाल लेते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। यहाँ पे लगभग हमने चार से पाँच हरी मिर्ची ली है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्ची डाल सकते हैं। अब हम यहाँ पे एकदम फ्रेश फ्रेश हरी धनिया भी ले रहे हैं, जो हम खूब सारा डाल रहे हैं इसमें। अब हम इसमें डालने वाले हैं एकदम फ्रेश फ्रेश करी पत्ता। गाइस, आप करी पत्ता को अपने खाने में ज़रूर शामिल करें, क्योंकि इसमें एंटीबायोटिक होता है, जो आपकी बॉडी के लिए और आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। अब हम इसको बारीक काट काट कर इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच जीरा। आप चाहे तो यहाँ पे अजवाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टू पिंच हींग। और ज़्यादा स्पाइसी बनाने के लिए यहाँ पे आप रेड मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे लेंगे एक कप गेहूँ का आटा अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, जो कि हमने खल में बनाया हुआ है। इससे पराठे में बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। स्वाद के अनुसार अब डाल रहे हैं यहाँ पे हम नमक। और इसके बाद अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के एक सॉफ्ट डो बना लेंगे। सबसे पहले इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा सॉफ्ट डो बनकर एकदम रेडी हो चुका है। तो जैसा कि विंटर का सीज़न आ चुका है और इस टाइम पे एकदम फ्रेश फ्रेश सब्जियाँ आ रही हैं, बथुआ, पालक, मेथी और सरसों का साग। तो आप इसी तरीके से बढ़िया बढ़िया टेस्टी टेस्टी फ्लेवर का paratha बना के इंजॉय कीजिए। तो इस पराठे में हमने ज़्यादा स्पाइसेस का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि हम इसको सर्व करने वाले हैं आंवले की चटनी के साथ, जिसमें हमने मिर्ची, अदरक, लहसुन और नींबू का रस डाला हुआ है। एक चटपटी सी चटनी बनाई है पराठे के साथ खाने के लिए, इसीलिए हम लोगों ने पराठे में स्पाइसेस का कम यूज़ किया है। तो चलिए अब हम बना लेते हैं इसकी लोई और उसके बाद हम इसको बेलेंगे। तो इस साइज़ की हम लोई बना लेंगे और उसके बाद हम पराठे को बेलेंगे। यहाँ पे लोइया रेडी कर लिया है, अब हम पराठे को बेलेंगे।
यहाँ पे हम पराठे को गोल गोल बेल रहे हैं। आप चाहे तो इसे ट्रायंगल शेप भी दे सकते हैं। आप अपने मनपसंद का शेप इसमें बना सकते हैं। methi ka paratha सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप चाहे तो इसे चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, चाय के साथ खा सकते हैं और सब्ज़ी के साथ भी इसे इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने पराठे को इस तरीके से इतना पतला बेला है। अब हम इसे सेक लेंगे। तवा हमारा गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम तवे में तेल लगा देंगे और फिर इसके बाद हम इसमें पराठे को डाल देंगे। हल्का सा ऑयल लगाने का फ़ायदा ये है कि पराठे चिपकते भी नहीं हैं और आराम से पलट जाते हैं। तो पराठे की एक साइड हो चुकी है, अब हम इसको पलट के दूसरे साइड कर देंगे। अब हम पराठों में ऑयल लगा देंगे। आप चाहे तो इसे देसी घी से भी बना सकते हैं और सरसों के तेल से भी बना सकते हैं। इसे पलट करके इसकी दूसरी साइड पे भी हम तेल लगा देंगे। इसी तरीके से हम सारे पराठों को बना लेंगे। आप देख सकते हैं इसकी दोनों साइड अच्छी तरीके से सेक चुकी है। तो देखिए इस तरीके से हमारे पराठे सेक चुके हैं। सारे पराठों को अब हम इसी तरीके से बना लेंगे। इसी तरीके से हम आप लोगों के लिए नई नई वीडियो लाते रहेंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा फुल देखिए और बिल्कुल भी स्किप ना करिए। सो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे सारे पराठे बनकर एकदम रेडी हो चुके हैं। अब हम करते हैं इसको सर्व। एकदम soft soft fresh fresh methi ka paratha बनकर एकदम रेडी हो चुका है। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल जाए और इसी तरीके से न्यू न्यू रेसिपी हम आपके लिए लाते रहें। तो देखिए ये चटनी और पराठे के साथ इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में, ये खाने में ही उतना ज़्यादा टेस्टी था, हमने इसे बहुत इंजॉय किया। आप लोग भी बनाइए, आप लोग भी खाइए। Thank you so much for watching.